बागपत के थाना गैसपुरा इलाके में एक युवती के साथ छेट छाड को लेकर जमकर खूनी संगर्श हुआ इस संगर्श में महिलाय समेत करीब एक दरजन लोग गंफी रूप से खायल हो गए जुनका राज अस्पताल में चल रहा है सिंगावाली आहीर्थाना शेत्रे के गौसपुर गाउं में उस समें एक संखर्श खूनी संखर्श में तबदील हो गया जब यहां के रहने वाले की युवक ने गाउं की युक्ती से छेट छाड कर दी फिर क्या था दौन वपक्ष्याम ने सामने आके जमकर लाठी डंडे चले जिसमें कई लोग गंफी रूप से घायल हो गए तो हमने रिपोर्ट कराई हमारी 10 बजलों भी 10 बजलों भी हमारी कारवाई कुछ नहीं हुई फिर वुसका बड़ा भाई है उसके बड़े भाई नहीं मेरी गुवास से यह बोला कि तेरे छोट-छोटे बच्चे तू वीद्वा होगी कैसा करेगी तू मेरे से साधी कर ले यह बात ही हमारी 10 बजलों कुछ कारवाई नहीं है इस तक हूनी संघर्ष का वीडियो बागपत में जमकर वाईरल हो रहा है जिसमें साफ देखा जा सकता है कि लोग किस तरह एक दूसरे को लाठी डंडों से पीच रही हैं कल तक जो पड़ोसी थे वह आज एक दूसरे की जान की दुश्मन बन बैठी हैं पुलिस ने अब इस से मामली की जान शिरू कर दी है जनपत बागपत के गाउं बोस्पुर में परोशी परोशी ईश्वर वा महिस में जगला हो गया जगले के उपरान दौनों पक्ष के लोग ठोटेड हो गए चोटनों का मेडिकल कराये मेडिकल के उपरान टाफाय या दर्ज कर ली गई है और प्यों की से ओधरी ग्रफतारी की जाएगी गाउंवाले की सूचना पर पहुंची पुलिस ने अब मामला दर्च कर लिया है और इसे मामली की चार्च की जा रही है पुलिस ने चार्च के लिए गाउं के कई लोगों को हिरासत में लेकर फूस्ताच भी शुरू कर दी है सीन्यूस के लिए ब्यूर रिपोर्ट